तो Deadpool and Wolverine में इतने सारे cameos हैं जिसको देखकर के तुम्हें इतना मज़ा आएगा जितना तुम्हें Thought, Love and Thunder की पुरी मूवी देखके नहीं आया होगा तो मैं पहले ही बता दू कि इस वीडियो में भर भर के spoilers होने वाले हैं इसलिए मैं तुम्हें पहले ही warning दे रहा हूँ ताकि आगे चल करके तुम मुझे बाप भाई की गाली ना दो और इन cameos के बारे में मैं इसलिए वीडियो बना रहा हूँ क्योंकि बहुत सारे cameos को देखके आधे लोगों को तो समझी नहीं आया कि आखिर ये कौन सी खेत की मूली है तो सबसे पहले हम बात करेंगे उस cameo के बारे में जिसको ठेटर में लोग देख करके चिल्ला चिल्ला कर पागल हो गए थे जी हाँ मैं बात कर रहा हूँ Captain America के एक्टर Chris Evans की जिन्होंने cameo किया था as Human Torch के रोल में और जिन लोगों को ये समझ में नहीं आया कि हमारे Captain America Human Torch का रोल क्यों कर रहे हैं तो मैं तुम लोग को बता दूँ कि वो 2005 के Fantastic Four में अल्रेडी Human Torch का रोल कर चुके हैं और उसी कैरेक्टर के वज़े से Marvel आगे चल करके उन्हें फिर से एक Super Hero रोल दिया और वो था Captain America बढ़ते हैं दूसरे cameo पे और ये cameo लिटरली बहुत ही ज्यादा unexpected था In fact, इस actor ने तो DC के एक बहुत बड़े Super Hero का किरदार निभा चुका है और वो है हमारे Superman Henry Cavill जिने हमने Wolverine के दूसरे variant के रूप में देखा था और मैं guarantee के साथ ये बोल सकता हूँ कि ये देखकर DC वालों का पिछवारा जल गया होगा बढ़ते हैं तीसरे cameo के तरफ जो खुद बहुत चिलाता है और उसे देखकर के audience भी बहुत ज्यादा चिलाने लगी और वो था हड़ा पिछवारा वाला Hulk और मेरे explanation की तरह इसका cameo भी इटाई छोटा था चलो अब बात करते हैं next cameo की जिसमें है Blade, Electra और ये 60 बास तो सबसे पहले बात करते है Blade की जो कि हमें पहली बार दिखा था 1998 के Blade मूवी में और इसकी खासियत यह है कि ये Deadpool के तरह बहुत अच्छी तरीके से तलवार चला सकता है बस ये उसकी तरह बक्चोदी नहीं करता फिर आते हैं इस चिकनी चमिली के उपर यानि की Electra जो की एक trained expert fighter है और मैं इसकी ज्यादा खूबिया नहीं बताऊंगा क्योंकि मुझे पताएगे तुम मेरी तरह इसकी खूबसूर्थी पर ही ज्यादा ध्यान दोगे और आखरी में आता है ये सटा बास जिसका नाम है Gambit और ये पहली बार X-Men Origins Wolverine में दिखा था और इसकी खास बात यही है कि ये किसी भी चीज़ को charge करके वो kinetic energy उटपन करता है और उसे throw करने के बाद एक बहुती बड़ा blast period होता है बस यही सारे important cameos थे वैसे तो movie में और भी Marvel के छोटे मोटे दलाल ने cameo दिया था लेकिन वो लोग इतने important नहीं है और अगर मैंने किसी important cameo को miss कर दिया तो तुम उसका comment में नाम बताओ वो अलग बात है कि मैं उस पर अलग से वीडियो बनाऊंगा नहीं वैसे अगर तुम्हें वीडियो पसंद आई तो channel को subscribe कर देना और गाउं में जमीन हो तो मेरे नाम कर देना और अगर तुम्हें जानना है कि मुझे ये movie कैसी लगी तो इस वीडियो पे click करो